हेलो है नमस्ते वेलेकम बैक टू माच चैनल अगेन और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल साइको सूत्रा पर और आज चुमा टॉप पर लेके आए हूँ वो है लोकस ऑफ कंट्रोल जो की काफी फैसिनेटिंग है आप काफी इंटरस्ट है अग चाहूंगी ठीक है सो एक स्टडी हुई थी ठीक है कॉलंबिया यूनिवर्सिटी में 1998 में उस स्टडी में ये देखा गया कि एक रिसर्चर थे उन्होंने फिफ्ट क्लास के बच्च पे उपर एक स्टडी की बच्चों को कुछ पजल्स दिये गए ठीक है कुछ पीसेस और कि आप इनको सॉल्फ कर रहे है कुछ हार्ड थे एंग कुछ इजी थे दियार दो कॉंबनेशन ऑफ पोथ इजी एन हार्ड वर्किंग है आपने दिमाग यूज किया आपने हार्ड वर्किया आपने महनत की इसलिए आपने ये इतना अच्छा परफॉर्म किया है बली ही लेकिन आधे बच्चों को क्या बोला कि आपने इसलिए सॉल्फ कर पाए है या आप इतना अच्छा इसलिए परफॉर्म कर पाए है क्योंकि आप आप इंटेलिजन्ट है इसलिए आपने सॉल्फ कर दिया और आधे बच्चों क्या बोला कि आपने हार्ड वर्क किया तो दिए गई उन दोनों को ठीक है थीक है सारे बच्चों को इन फैक तो क्या देखा गया काफी इंटरस्टिग्ट्री देखा गया कि जिन बच्चों बोला गया थे कि वो इंटेलिजेंट है इस वज्ञें से उनको ईहांसे इन पुझे पुद्र सॉल्व किया उन्होंने कम शो किया और इनफेक्ट कई बच्चों ने तो सॉल्व भी निकिया वो पसल ऐसे छोड़ दिया और जिन बच्चों को कहा गया था कि आप हार्ड वर्किंग है आपने मेहनत किया इस वज़े से आप यहां तक पहुचे हैं या पजल इतना सॉल्व कर पाया है या पजल सॉल्व ये फेस परसें 2 ला को सॉल्व भी है वहां को करे लाफ ये और आपने में नुग्द काई ने था스터 बाल मिया अन्चेण तो लग्द मोर geh एक्सटर सीयमे आप को बता आया मृच्च्छिक नत्व करें को एक्सटर्न केर इस थासिड कोर भी है नहीं एज संस्कुदों पाद क चले कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ, अगर आपकी लाइफ का remote control किसी और के पास है, तो ये वीडियो आपके लिए है, देखे, आप एक internal person है कि external person है, राइट, चले आज का lecture स्टार्ट करते हैं, लोकस of control refers to a degree to which an individual feels a sense of agency in regarding to his life, his or her life, राइट, लोकस of control से क्या मतलब है कि एक person अपनी life का जो control है, वो कितना अपने agency में रखता है, ये मैं कर सकता हूँ, ये मैं नहीं कर सकती हूँ, for example, which is your locus of control, आप अपनी life का decision जो है, आपकी life का decision कौन लेता है, मैं simply boost दियूँ, अगर आ आप लेते हैं अपनी life का decision, तो आप internal locus of control में है, और अगर कोई दूसरा आपकी life को influence कर रहा है, या कोई और आपकी life के decisions ले रहा है, या आपको लगता है कि मैंने जो भी किया वो किसी और के वज़े से हो रहा है, तो आप एक external locus of control में आते हैं, ठेक है, ये concept किस ने develop किया जूलियन रॉटल ने in 1950s, ठीक है, 1966, राइट, ये इसका थोड़ा सा background है, लोकस of control होता किया, अब मैं थोड़ा deep made explain करते हूँ, internal locus of control क्या होता है, और external locus of control क्या होता है, राइट, someone with an internal locus of control will believe that the things that happen to them are greatly influenced by their own abilities, actions, or mistakes, for example, मेरे exam में marks अच्छे आए, क्योंकि मैंने महनत की, मैंने पढ़ा, इतना answer writing किया, याद किया, learn किया, ठीक है, उसको memorize किया, वो मेरी ability के वज़े से हुआ है, मेरे actions के वज़े से हुआ है, जो मैंने mistakes की थी, उसको सुधार है, मैंने gradually मेरे marks increase हुआ, और यह मेरी महनत का नतीज है, कि मेरे इतने अच्छे marks आए है, ठीक है, सो यह internalized वाले people होते है, internal locus of control वाले people होते है, ठीक है, वही जहाँ, जो external locus of control होगा, उसमें क्या होगा, a person with an external locus of control, we tend to feel that other forces, such as random chance, environmental factors, or actions of the others, or are more responsible for the events that occur in the individuals, like for example, वही exam वाले example लेते हैं, easy ray का दोना है, कि मेरे अच्छे marks है, क्योंकि मेरा जो paper है, वो किसी lenient teacher ने check किया होगा, या मेरे practical मेरे अच्छे marks है, क्योंकि मेरे से question easy पूछे गए थे, like अब हमेशा आप ये reason दे रहे हो, कि जो भी मेरा result है, जो भी मेरे से हो रहा है, मतलब वो मेरे influence से नहीं हो रहा है, in short, so ये major difference है, internal locus of control and external locus of control, ये काफी deep concept है, और अगर अपनी life में ये apply करते हैं, तो I am sure आपकी life में काफी अच्छे positive changes आएंगे, तो जल्दी ही आप इसको अपनाने की कोशिच कीजिए, आप इसे समझने की कोशिच कीजि कोई भी आप psychology का concept पढ़ रहे हैं, या देख रहे हैं, या सुन रहे हैं, उसको अपनी life में जब तक उतारिएगा नहीं, तब तो कुछ होगा नहीं, कोई फायदा नहीं है आपको इतना lectures देखने की, या इतना पढ़ने की, सुनने की, right? Like other constructs in personality psychology, locus of control falls on a spectrum, ठीके, genetic factor जो ह से उसके behaviors और attitude बनते हैं, जो भी उनको early caregivers होते हैं, like for example, mother, father, उनके साथ जो भी childhood में experiences होंए, अच्छे गुरे, या जो genetically आए हैं, उससे हमारी personality form होती है, और लोकस of control भी उसी के spectrum में आता है, right? researchers have identified that several areas in one sense of control appears to affect outcomes, including education में, health में, civic engagement में, all over, overall, such research has generally suggested that those, those with a more internal locus of control are more successful, healthier and happier than those with a more external locus of control. देखिए, ये study से साफ सा पता चला है, जिसकी life का control, अब ये ऐसा समझे है, अगर आपकी life का control, आपकी life का remote control आपके हाथ में है, तो आप successful है, healthy है, happy है, अगर आपकी life का remote control किसी और के हाथ में है, तो आप नहीं है, simple, अब अगर हम इसको on flow diagram के जरीए समझे, तो लोगों सम control के तर आप के होते है, internal control, external control, internal control में क्या हाता है, कि ये जो things around, वो मेरे control में है, ठीक है, gives confidence to change, you create your future, आपका future आप determine कर रहे हो, आप बना रहे हो, कोई और नहीं बना रहे है, external control में क्या होता है, कि आपके life पे आपका control नहीं है, कोई और chance ले रहे है, कोई और random words और आपके life के decisions ले रहे है, luck और random chances are source of any success, right, okay, next देखते हैं, अब ये थोड़ा, इस diagram से हम थोड़ा सो समझने की कोशिश करते है, right, locus of control जो है, सबसे अंदर क्या है, इस diagram में, things that you can control, आपके thoughts आप control कर सकते है, action decisions, things you can influence, आप किस को influence कर सकते हो, other people को, other action को, other people's choices, team's response to change, जो आपके control में नहीं है, जो कि economy है, traffic है, weather है, आपको समझने के जरू होते हैं कि कौन सी चीज़े आपके control में है, कौन सी नहीं है, कौन सी चीज़ों को आप influence कर सकते हो, right, so हमने क्या बढ़ा हाज, कि locus of control दो टाइप्स के होते है, internal, external, internal मतलब I can control my destiny, and external मतलब others control my destiny, right, positive influence पड़ेगा, जिससे हमारा pro environmental behavior बढ़ेगा, ठीक है, यह positive है, तो इसका positive impact पड़ेगा हमारा emotional stability पे और हमारा emotional stability अच्छी है, positive है, तो वो कहाँ influence आलेगा दुबार, internal locus of control, so it's a loop, internal locus of control leads to positive pro environmental behavior, ठीक है, leads to emotional stability, तो emotional stability जो है, वो internal locus of control को भी effect कर रही है, और pro mental behavior को भी effect कर रही है, right, next, वैसे ही same है, organization setting में भी, locus of control, value, work value ethics, and job satisfaction, अब अगर हम देखे कि कैसे हम पैचान है, कि हम external person है या internal person है, external person होंगे, तो हमारे studies, जो भी हो रहा है, वो उत किसी और के वज़े से हो रहा है, असाइन्मेंट बहुत ह इसलिए में नहीं कर पाई, यह easy था, इसलिए में अगर पाई, I did well because of the test was easy, I got the good grades because of my teacher likes me, I pass because I have good karma, my prayers are the answers, I'm so lucky, I got A plus, so these kind of things, अगर आप इंटर्नल परसन है, तो हमेशा यह experience करते होंगे, that my grades reflect my effort, जो मेरे माग सा है, वो मेरी मेहनत के वे सा है, मैंने improvement किया, इसलिए मेरे creates में भी improvement आई, क्योंकि मैंने पढ़ा जादा, अगर में classes attend जादा करूंगी, तो मेरे अगर अच्छे marks आई है, तो यह एक internal academic locus of control है, so I hope आज का वीडियो आपको समझ में आया हो, आपको पसंद आया हो, काफी new चीज़ आपको जानने को मिली हो, please do like, comment, subscribe to my channel, and आपका बह बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, एक पर description चेक कर लिएगा, अगर आपको इसके पीडियो और इसके वार में कुछ भी जाना है, तो telegram group link है, जो की comment section और description बाल में already pinned है, तो हम वहाँ से जाके, अपने notes provide, जो हम कराते हैं, हम वहाँ से लिए सकते हैं, so thank you so सुर वाचिंग, बाइब बाइब